So hello students, welcome back. अब इस सेक्शन में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं कि boilers में हम लोग ENERGY conservation कैसे कर सकते हैं, क्या क्या तरीके हैं जिसके थ्रू हम एनर्जी कंजर्व कर सकते हैं, कितनी एनर्जी कंजर्व कर सकते हैं, वो हम इस सेक्शन में डिस्कस करने की कोशिश करेंगे। हमने टेस्टिंग कर ली, हमने एफिशिएंसी कैलकुलेट पहले ही हम कर चुके हैं। तो फर्स्ट मेथड या फर्स्ट तरीका जिसके थ्रू हम एनर्जी कंजर्व कर सकते हैं बॉयलर में, that is stack temperature, by maintaining stack temperature. Now पहले तो ये डिस्कस करते हैं कि आखिर स्टैक टेम्परेचर होता क्या है। ओके, एक्चुअली ये वो टेम्परेचर है जिस पे हम वाटर वेपर्स जो एग्जॉस्ट के आसपास कंडेंस हो जाते हैं, जो स्टैक वॉल्स के आसपास कंडेंस हो जाते हैं, उसको रिमूव करने के लिए मेंटेन करना होता है। तो उस टेम्परेचर को हम बोलते हैं stack temperature. Usually in terms of energy conservation जितनी कम स्टैक टेम्परेचर की वैल्यू होगी उतनी अच्छी आपकी एफिशिएंसी मानी जाएगी अल्टीमेटली। अप्रोक्सीमेटली हम देखा जाए 1% ऑफ एफिशिएंसी लॉस होती है आपकी जब भी आप 20 डिग्री स्टैक टेम्परेचर इंक्रीज कर सकते हैं। सो 1% एफिशिएंसी लॉस कब होती है? For every 20 degree increase in temperature, stack temperature की बात करते हैं। सो अगर हम इसकी वैल्यू रिड्यूस करके रखेंगे, कम रखेंगे अल्टीमेटली, तो कहीं ना कहीं हमारी एफिशिएंसी ज़्यादा होगी। Okay, the first method is to reduce stack temperature to a minimum value. Okay, second is, अब सेकंड तरीका क्या है ENERgy conservation का, we have to preheat our feed water, जो इकोनोमाइजर के थ्रू हम करने वाले हैं। तो preheat feed water using economizer. Now usually हम लोग जब भी वाटर को इनलेट करते हैं हमारे बॉयलर में, it should not be at a normal temperature. उसको एक प्री हीट करना एक बेटर एफिशिएंसी आपको प्रोवाइड करेगा। जो भी इकोनोमाइजर का एग्जिट वाटर है उसका टेम्परेचर अगर 65 डिग्री सेंटीग्रेड के अप्रॉक्स रखते हैं तो आपकी थर्मल एफिशिएंसी जो है उसमें 5% का इंक्रीमेंट देखा गया है।
अगर इकोनोमाइजर का जो है, जो प्री हीट करने वाला टेम्परेचर 65% जो फीड वाटर टेम्परेचर का 65% रहता है, तो the increase in efficiency is approximately 5%। So this we can maintain, हमारी एफिशिएंसी इंक्रीज कर सकते हैं। सिमिलरली अभी हमने प्री वाटर की बात की थी, प्री हीट करने के लिए वाटर की बात, सेम वे जो हम कंबशन एयर यूज़ करते हैं, अगर हम उसको भी प्री हीट करेंगे that will also increase your efficiency. तो third method to conserve energy और improve efficiency is combustion air preheat. Combustion air है उसको प्री हीट करके हम उससे भी एनर्जी को कंजर्व कर सकते हैं। ठीक है, ये एक अल्टरनेटिव है प्री हीट वाटर के इसमें। नॉर्मली जब हम थर्मल एफिशिएंसी की बात करेंगे तो जब भी इसकी टेम्परेचर 20 डिग्री सेंटीग्रेड से इंक्रीज किया जाता है, there is increase in 1% of efficiency. Thermal efficiency जो है वो 1% इंक्रीज होती है जब भी हम कंबशन एयर का टेम्परेचर को 20 डिग्री सेंटीग्रेड से इंक्रीज कर सकते हैं। तो this is our third method. Fourth is incomplete combustion. Incomplete combustion. Now जो भी फ्यूल हम यूज करने वाले हैं, this is one of the prime factor जिसकी वजह से भी अगेन आपका जो एफिशिएंसी कमजोर होती है कि जो भी हम लोग सोर्स या फ्यूल यूज़ करने वाले हैं, अगर वो कम्प्लीटली बर्न नहीं हो रहा है, कम्प्लीटली उसमें कंबशन नहीं हो रहा है, तो कहीं ना कहीं जो एनर्जी जितनी उससे आपको मिलने वाली थी, इतनी हीट प्रोड्यूस होने वाली थी, वो कम होगी। डिफरेंट फैक्टर्स हैं जो इसके लिए रिस्पॉन्सिबल हो सकते हैं, जैसे कि शॉर्टेज ऑफ एयर जो सप्लाई करते हैं अल्टीमेटली कंबशन, अगर उसका शॉर्टेज है तो प्रॉपरली कंबशन नहीं होगा। अगर फ्यूल जो है वो सरप्लस अमाउंट में सप्लाई कर दिया आपने, अगर वो भी प्रॉब्लम है, जितने उसकी कैपेसिटी उससे ज़्यादा फ्यूल सप्लाई करेंगे अगर हम, तो प्रॉपरली कंबशन नहीं हो सकता है। और फिर second is poor distribution of fuel. अगर फ्यूल को जो डिस्ट्रीब्यूट कर रहे हैं हम बर्निंग एरिया में, चैम्बर में, अगर प्रॉपरली डिस्ट्रीब्यूट नहीं है, अगेन उसका कंबशन प्रॉपरली नहीं होगा। इसको पता करने के लिए कि हमारा जो कंबशन हो रहा है वो प्रॉपरली हो रहा है नहीं हो रहा है, सबसे ईजी तरीका होता है कि जो स्मोक हम रिलीज करने वाले हैं उसका कलर देख के हम इमीडिएटली पता कर सकते हैं कि कंबशन प्रॉपरली है या नहीं है। So in order to identify कि कंबशन में इंप्रूवमेंट किया जा सकता है, किया जा सकता है, smoke is very easy to understand कि स्मोक का कलर देखिए, colour can easily tell you कि वो कंबशन किस तरीके का हो रहा है। सो फोर्थ मेथड is अपना incomplete combustion. Next is excess air control. Fifth method है, it is excess air control.
Now controlling excess air in order to optimize the level is always result in reduction of fuel gas losses. अगर हम इसको एक्सेस एयर को कंट्रोल करते हैं, ऑप्टिमाइज करते हैं, तो जो फ्यूल गैसेस के लॉसेस होते हैं कहीं ना कहीं वो रिड्यूस हो जाते हैं। तो फ्लू गैस का रिड्यूस करने के लिए हमें इसकी वैल्यू कम रखनी चाहिए ultimately. For every 1% reduction in excess air approximately 0.6% efficiency increase होती है। तो जो फ्लू गैसेस का लॉसेस हैं ना केवल वो अल्टीमेटली रिड्यूस हो रहे हैं, उस रिड्यूस होने की वजह से हमारी एफिशिएंसी में 0.6% for every 1% reduction in excess air वो मिलता है। This is again one of the best things जिसके थ्रू हम एफिशिएंसी और एनर्जी कंजर्व हमारी हम कर सकते हैं ultimately. Next is radiation and convection heat control. Radiation and convection heat control. Properly insulate करें बॉयलर के वॉल्स को, पाइप्स को, उनसे जितने भी लॉसेस हो रहे हैं उनको वहाँ से हमें रिड्यूस करना होता है। तो जो भी लॉसेस रेडिएशन और कन्वेक्शन प्रोसेस जो हमारी boilers के अंदर हमारे पाइप जिनसे हम स्टीम पास करवा रहे हैं उनको अगर हम रिड्यूस करेंगे, आपकी एफिशिएंसी बढ़ेगी, आपका एनर्जी का लॉसेस भी कम होंगे, आपका Energy Efficiency इंक्रीज होगी ultimately. Now seventh point after we have discussed radiation and convection losses is automatic blow down control. Automatic blow down control, which is the removal of water from boiler. हमने पहले भी डिस्कस किया what is blow down. जो बॉयलर से हम वाटर को रिमूव करते हैं उसको ब्लो डाउन बोलते हैं। अगर अनकंट्रोल्ड ब्लो डाउन कंट्रोल अगर करते हैं, अनकंट्रोल्ड रहता है अगर हमारा ब्लो डाउन, तो बहुत सारा वाटर वेस्ट होता है। इंस्टेड ऑफ that अगर हम एक ऑटोमेटिक कंट्रोलर डिज़ाइन कर लें जिसके बेसिस पे सेंसर्स के थ्रू हम बॉयलर का जो वाटर की कंडक्टिविटी है और जो पीएच वगैरह है उसके बेसिस पे रिस्पॉन्ड करें अल्टीमेटली, तो कहीं ना कहीं हमारी एफिशिएंसी इंक्रीज हो जाती है। ऐसा कहा जाता है कि for 10% blow down in a 50 kg per centimetre square boiler अगर हम लेते हैं कैपेसिटी वाला बॉयलर, तो there is a 3% efficiency loss. So अगर 10% ब्लो डाउन अगर हम वेस्टेज कर रहे हैं ultimately because of uncontrolled blow down, तो कहीं ना कहीं हमारी एफिशिएंसी में 3% का लॉस देखा जाता है। Hence automatic blow down control is one of the method जिसके हम इस जो 10% को हम कम कम करके एटलीस्ट 1 या 2% पे ले आते हैं, जो एफिशिएंसी का लॉस है वो भी बेहतर हो जाएगा ultimately. Then the next method is reduction of scaling and soot losses.
Reduction in scaling and soot losses. Now first of all what is scaling? हम जानते हैं जो वाटर हम लोग यूज़ करते हैं, कई बार हमारे घर में भी चीज़ होती है स्केलिंग, अरे जो पाइप्स हैं हमारे, जो बाथरूम के टैप वगैरह हैं, उसमें एक पूरी स्केलिंग, एक वाटर की एक लेयर जम जाती है पूरी, जिसकी वजह से ब्लॉकेज की प्रॉब्लम आती है कई बार हमारे, उसी को स्केलिंग बोलते हैं। सेम चीज़ boilers में भी होती है। बॉयल करेंगे, एक नीचे पूरी एक लेयर जमती जाएगी, हार्ड लेयर जमती जाएगी, जो आगे हमको प्रॉब्लम क्रिएट कर सकती है। वहीं सूट की अगर बात करते हैं तो it's like black powder, जो कोई भी चीज़ बर्न करते हैं तो जो उसके सरफेस पे जो हमारे जम जाता है अल्टीमेटली, वो कहीं ना कहीं सिस्टम को अफेक्ट करता है। अब कैसे अफेक्ट करता है अल्टीमेटली? तो जब भी कोल फायर्ड या ऑयल फायर्ड अगर हम किसी भी बॉयलर की बात करें तो ये जो फ्यूल जो जलने के बाद जो सूट जनरेट होता है वो ट्यूब के आसपास बिल्डअप हो जाता है, इसकी वजह से वो एज ए इंसुलेटर बिहेव करता है। अब उसकी प्रॉब्लम ये होती है कि जितनी भी हीट जनरेट हो रही है आपके बर्निंग एरिया में, आपके फर्नेस में, वो सारी की सारी हीट एब्जॉर्ब नहीं हो पाती बॉयलर से, क्योंकि अब बॉयलर के सरफेस से और जो बाहर हीट है उनके बीच में एक लेयर है, ब्लैक पाउडर की लेयर है because of suit, जिसकी वजह से हीट प्रॉपरली नहीं पहुँच जाती। इसी वजह से जब मेंटेनेंस, जो रेगुलर मेंटेनेंस होता है, उसमें सूट का क्लियरेंस और जो आपका स्केलिंग क्लियरेंस है बहुत इंपॉर्टेंट रखता है कि रेगुलर बेसिस पे उनको हम रिमूव करते रहें, जिससे कि मिनिमम इनकी वजह से जो लॉसेस हो रहे हैं वो हो अल्टीमेटली। एक एस्टिमेट है अल्टीमेटली कि जब भी सूट की अगर हम विड्थ देखें, अगर 3 mm विड्थ रहती है तो वो जो फ्यूल कंजम्पशन है उसको 2.5% से ज़्यादा इंक्रीज कर देता है। इंक्रीज इन फ्यूल कंजम्पशन किसकी वजह से होता है ये? जब हमारा सूट जो लेयर है, जो ब्लैक पाउडर की लेयर है, वो 3 mm के आसपास होती है अगर अल्टीमेटली। तो ये फ्लू गैस जो है उसका टेम्परेचर भी आपका अल्टीमेटली इंक्रीज करने पड़ता है अल्टीमेटली आपको, तो वो हमारे लिए एक बहुत बड़ा डिसएडवांटेज अल्टीमेटली हो जाता है, क्योंकि थर्मल जो इसकी अगर प्रॉपर्टी बात करें, soot behaves as a insulator, तो ये रेगुलर क्लीनिंग के रिक्वायरमेंट्स के लिए बहुत जल्दी, बहुत रेगुलर बेसिस पे इसकी होती है अल्टीमेटली। सो नॉर्मली पीरियोडिक जब हम बोलते हैं ऑफलाइन क्लीनिंग जब हम करते हैं अल्टीमेटली इसके लिए, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है। जितने भी सरफेस जो फर्नेस के जो रेडिएंट करते हैं या बॉयलर ट्यूब के बैंक्स होते हैं या इकोनोमाइजर्स होते हैं या एयर हीटर्स होते हैं, इनमें जो स्टबर्न डिपॉजिट है उनको रेगुलरली डिपॉजिट करना होता है अल्टीमेटली। The next thing, जो नेक्स्ट हमारा अगेन पॉइंट आएगा जिसके थ्रू हमारी ENERGY conservation पॉसिबल है boilers में, it is using variable speed drives.
जितने भी फैंस हैं, ब्लोअर्स हैं, पंप्स हैं, हम इन सब में कहीं ना कहीं वेरिएबल स्पीड ड्राइव का यूज़ कर कर एफिशिएंसी इंक्रीज कर सकते हैं। ओके, थिंग is that हम जानते हैं variable speed drive electrical perspective से हम लोग सब पढ़ चुके हैं। जैसे भी रिक्वायरमेंट रहेगी उसकी स्पीड उसके अकॉर्डिंग रेगुलेट हो जाए, चाहे वो फैन हो, पंप हो या ब्लोअर हो, that will again help us to optimize system. तो वो वेरिएबल स्पीड ड्राइव का यूज़ करना फैंस के साथ, ब्लोअर्स के साथ, पंप्स के साथ will again lead to saving of energy and energy conservation में और एफिशिएंसी में वैल्यू करेगी। इसके बाद नेक्स्ट जो अल्टीमेटली पैरामीटर आता है जिसकी वजह से एनर्जी फर्दर कंजर्व हो सकती है is effect of loading on efficiency, ये अंडरस्टैंड करने की। तो effect of loading now on boiler, ये चीज़ ध्यान रखनी चाहिए कि बॉयलर की जो बेस्ट एफिशिएंसी है वो कभी भी फुल लोड पे नहीं आती है। हमेशा ध्यान रखिएगा बॉयलर की best efficiency is on 2/3 of its full load. तो हम हमेशा जब ऑपरेशन डिस्कस करें तो we have to try to make sure कि जो ऑपरेशन रहे वो 2/3 ऑफ फुल लोड की जो वैल्यू है उसके आसपास ही रहे, जिससे कि बेस्ट एफिशिएंसी हमको बॉयलर जनरेट कर सके। फुल लोड पे बॉयलर कभी भी अपनी बेस्ट एफिशिएंसी नहीं दे सकता है। Okay, next point after effect of loading हम डिस्कस करते हैं, that is proper boiler scheduling. Proper boiler scheduling. Instead of operating it for less number of hours with more number of boilers, हम ऑपरेट करना चाहिए हमको कि लार्ज नंबर ऑफ जो लोड्स हैं उन पे less number of boilers operate करें। ठीक है, तो जितने कम boilers होंगे, जितना उनके ऊपर लोड रहेगा ज़्यादा, उतना उनके ऊपर अच्छा वर्क रहेगा अल्टीमेटली। ठीक है, तो अगर हम ज़्यादा नंबर ले रहे हैं और लोड कम है तो अल्टीमेटली हमारी एफिशिएंसी कम होगी। तो हम ये मेक श्योर करें कि 2/3 लोड रहे हमारे हर बॉयलर के ऊपर, और उसके बाद अगर रिक्वायरमेंट रहती है तो we can use new boiler. Okay, जब बहुत सारे थर्मल पावर प्लांट्स हम बहुत सारे यूनिट्स हमने उसमें इंड्यूस कर रखी है, तो instead of using the more number of boilers, है ना, हम लेस नंबर boilers जिनके ऊपर हाई लोड रहे हम वो ऑपरेट करेंगे तो हमारी एफिशिएंसी कहीं ना कहीं इंक्रीज हो जाएगी। Next comes boiler replacement. Boiler को रिप्लेस कब करना चाहिए? फर्स्ट ऑफ ऑल बॉयलर एक तो कॉस्टली नो डाउट है ही सही, इसको रिप्लेसमेंट करने के लिए कहीं ना कहीं एक सॉलिड रीज़न बनता है। ठीक है, अब इसके रीज़न फाइंड आउट करने पहले सबसे बड़ी ज़रूरी है अल्टीमेटली, क्योंकि हमको क्या सेविंग्स होने वाली है रिप्लेस करने के बाद। क्योंकि मैनेजमेंट का आप ये अप्रोच करेंगे कि sir we need to replace our boiler, so you should have some concrete reason behind it कि क्या एफिशिएंसी में एडवांटेज हमको मिल सकता है। तो there are certain reason जिसकी वजह से बॉयलर को जो है फाइनेंशियली वो हमको बहुत नुकसान कर रहा है और उसे हम चेंज करेंगे तो हम we have some financially attractive opportunities to gain, तो वो फर्स्ट हमको डिस्कस करते हैं। तो first thing that comes into mind is old and inefficient boiler.
अगर बहुत टाइम हो चुका है बॉयलर को यूज़ करते हुए, जिसकी उसकी एफिशिएंसी कम होते जा रही है, उसका बॉयल का Insulation कम होते जा रहा है, उसमें स्केलिंग ज़्यादा हो चुकी है, उसकी वॉल्स डैमेज हो चुकी हैं, ऐसे कुछ अगर रीजंस आते हैं, हमें बॉयलर को चेंज करना चाहिए। ओके, तो first thing is it became old and inefficient. After this the next thing that should come into our mind is it is not able या not capable of firing cheaper substitution fuel. अगर वो चीपर जो सब्स्टिट्यूशन फ्यूल है उसको अगर फायर नहीं कर पा रहा है, is not capable of gaining from energy from it, तो इसको हमें रिप्लेस करना चाहिए। नेक्स्ट जो अल्टीमेटली रीजन आता है रिप्लेसमेंट ऑफ बॉयलर का, वो आता है ओवर और under size for present requirement. अगर हमारी रिक्वायरमेंट बढ़ गई है पहले के मुकाबले, जब हमने इसको इंस्टॉल किया तब रिक्वायरमेंट कुछ और थी, आज हमारे प्लांट की रिक्वायरमेंट कुछ और है, ज़्यादा भी हो सकती है कम भी हो सकती है रिक्वायरमेंट, दोनों ही केस में बॉयलर को रिप्लेस करना रहेगा। तो अगर उसकी कैपेसिटी के अकॉर्डिंग हमारी रिक्वायरमेंट मैच नहीं कर रही है, we should replace it, क्योंकि फुल लोड पे भी नुकसान करेगा आपको यूज़ करना और नो लोड पे भी नुकसान करेगा। तो we should replace when we have over और under sized boiler based upon our requirement. इसके बाद एक और रीज़न होता है जिसकी वजह से आप बॉयलर को रिप्लेस करने का सजेशन दे सकते हैं, which is जो बॉयलर की डिज़ाइनिंग है, it is not ideal for present load conditions. जो लोड जिसको उसको सप्लाई करना है उसके अकॉर्डिंग अगर उसकी डिज़ाइन नहीं है तो one can replace the boiler. तो ये 12 अलग अलग मेथड्स हैं, इसके अलावा और भी मेथड्स हो सकते हैं based upon different industries, but commonly in 12 methods के थ्रू हम कहीं ना कहीं ENERGY conservation boilers में कर सकते हैं, उसकी एफिशिएंसी इंक्रीज कर सकते हैं। Thank you.